चौबीस साल के अंतर्राष्ट्रीय cricket करियर के बाद विश्व cricket को यह यकीन हो गया था कि मैदान पर जो कुछ भी सचिन ने पिछले एक दौर में किया है, उसके आसपास भी पहुंचना किसी और खिलाड़ी के लिए नामुमकिन होगा। विश्व cricket के बड़े बड़े नाम यह मानने को तैयार नहीं थे कि विश्व cricket कभी भी दूसरा सचिन देख पाएगा, लेकिन समय के साथ साथ विराट कोहली और रोहित शर्मा जैसे खिलाड़ियों ने इस बड़े अंतराल को पाटने का काम किया है। prithvi shaw भी इस लिस्ट में आते हैं, जिन्होंने बहुत कम उम्र से ही सचिन का पीछा करना शुरू कर दिया था। हालांकि prithvi shaw को दूसरा सचिन कहना अभी जल्दबाजी होगी, लेकिन बीस इक्कीस साल की उम्र में सचिन के आसपास भी पहुंचना कहीं ना कहीं इस खिलाड़ी की काबिलियत जरूर साबित करता है। narad tv की सीरीज the rising star के इस एपिसोड में हम इसी खिलाड़ी की बात करने वाले हैं। prithvi shaw का जन्म नौ नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को महाराष्ट्र में पिता पंकज शॉ के मिडिल क्लास परिवार में हुआ था। prithvi shaw के परिवार की जड़ें बिहार से जुड़ी हुई हैं, जहां इनके दादाजी अशोक गुप्ता कपड़ों की दुकान चलाते थे। आगे चलकर यही काम prithvi shaw के पिता ने भी जारी रखा और वो भी महाराष्ट्र के थोक व्यापारियों से कपड़े खरीदते और उन्हें सूरत आदि शहरों में बेचा करते थे। prithvi shaw की उम्र जब चार साल की हुई तब इनकी मां का निधन हो गया और इस घटना का असर prithvi shaw के मन पर ना पड़े, इसलिए prithvi shaw के पिता ने अपने बेटे का ध्यान cricket के खेल की तरफ मोड़ने पर जोर दिया और prithvi shaw को एक प्लास्टिक का बैट लाकर दे दिया। शुरू शुरू में prithvi shaw के पिता ही इन्हें बैटिंग की प्रैक्टिस करवाया करते थे, लेकिन जब पंकज शॉ को अपने बेटे में cricket के खेल को लेकर प्यार और पोटेंशियल नजर आने लगा तो उन्होंने prithvi shaw को अच्छे स्तर की ट्रेनिंग दिलवाने का फैसला किया। prithvi shaw के पिता को यह विश्वास था कि अगर उनके बेटे को अच्छा कोच और बढ़िया माहौल मिल जाए तो वो एक बेहतरीन क्रिकेटर बन सकते हैं और ऐसा ही कुछ करने के लिए पंकज शॉ ने अपना व्यवसाय हमेशा के लिए बंद कर दिया ताकि वो prithvi shaw को ज्यादा से ज्यादा समय दे सके। prithvi shaw का एक महान बल्लेबाज बनने का सफर विरार से शुरू हुआ, जहां से इनके पिता पृथ्वी को मोटरसाइकिल पर रोज रेलवे स्टेशन तक ले जाते थे, जहां से ये सत्तर किलोमीटर का सफर तय करते हुए बांद्रा पहुंचते और वहां पृथ्वी अपनी उम्र और कद से दुगने लड़कों के साथ cricket खेला करते थे। prithvi shaw cricket में बेहतरीन प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन साथ ही साथ पिता के काम छोड़ने की वजह से उनकी आर्थिक हालात कमजोर होने लगी थी। prithvi shaw और उनके पिता ने लगभग तीन सालों तक का गुजारा अपनी सेविंग से किया, जिसके बाद prithvi shaw के टैलेंट को देखते हुए उन्हें छोटी सी उम्र से ही स्कॉलरशिप मिलने लगी थी। इंडियन ऑयल जैसे बड़े ब्रांड की तरफ से prithvi shaw को एक बड़ी रकम स्पॉन्सरशिप के तौर पर मिल गई थी। साथ ही prithvi shaw को महाराष्ट्र के एक राजनेता संजय पोटनेस ने जब खेलते हुए देखा तो पृथ्वी से प्रभावित होकर उन्होंने पृथ्वी और उनके पिता को बांद्रा में घर भी लेकर दे दिया था, जिससे उन्हें रोज मोटरसाइकिल और ट्रेन में धक्के खाने की जरूरत न पड़े। और इस तरह prithvi shaw हर मुश्किल को आसान करते हुए अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहे थे। पृथ्वी का cricket सफर जारी था और साथ ही उनकी पढ़ाई लिखाई भी चल रही थी, जिसकी शुरुआत ए वी एस विद्या मंदिर से हुई, जिसके बाद तीसरी कक्षा में इनका दाखिला रिजवी स्प्रिंगफील्ड स्कूल में करवा दिया गया था, जहां की cricket टीम में आगे चलकर prithvi shaw को उनके अच्छे प्रदर्शन को देखते हुए कप्तान भी बना दिया गया था। prithvi shaw पहली बार क्रिकेटर बनने की इच्छा को लेकर चर्च गेट आए थे, लेकिन वहां कोच ने prithvi shaw की उम्र को देखकर इन्हें कोचिंग देने से मना कर दिया था और लगभग आठ साल की उम्र तक आते आते prithvi shaw एम आई जी cricket क्लब पहुंच गए थे, जहां अर्जुन तेंदुलकर उनके टीममेट थे। prithvi shaw की उम्र के बच्चे जहां अपनी जिंदगी में मस्त थे, वहीं पृथ्वी को चौबीस घंटे एक कड़ी दिनचर्या से होकर गुजरना पड़ता था। सुबह चार बजे उठना, स्कूल के लिए तैयार होना, नाश्ते में सिर्फ एक रोटी और उस पर घी लगाकर उसे खाकर गुजारा करना, क्योंकि इनके पिता को और कुछ बनाना नहीं आता था। पूरा दिन स्कूल में cricket और फिर आने के बाद भी cricket, रात को cricket और आखिरकार कुछ घंटों की नींद। एक बच्चे के लिए यह सब आसान नहीं था, लेकिन prithvi shaw ने कभी शिकायत नहीं की, क्योंकि एक समय पर आकर उन्हें यह भी मालूम हो गया था कि इन सब का परिणाम बहुत अच्छा होने वाला है। prithvi shaw की उम्र जब दस साल की हुई तब नीलेश कुलकर्णी की नजर इन पर पड़ी और उन्होंने पृथ्वी की स्किल को सुधारने में काफी मदद की। आगे prithvi shaw को इंग्लैंड जाकर अपने खेल का जादू दिखाने का मौका भी मिला और बहुत जल्द किसी भी कंडीशन को अपना लेने की prithvi shaw की खूबी इंग्लैंड में prithvi shaw के बहुत काम आई और यहाँ बारह साल के इस लड़के ने एक हजार से ज्यादा रन बनाए और साठ से ज्यादा विकेट भी अपने नाम किए। आठ नौ साल की उम्र में अपनी स्कूल टीम को तीन चैंपियनशिप जिताने वाले शॉ को साल दो हज़ार बारह में शेफील्ड शील्ड टूर्नामेंट में अपनी टीम को लीड करने का मौका मिला और prithvi shaw यहां भी चैंपियन बनकर निकले, जहां उनका प्रदर्शन एक बल्लेबाज के तौर पर शानदार रहा था। अगले साल एक बार फिर शेफील्ड शील्ड टूर्नामेंट में कप्तान के तौर पर उतरे prithvi shaw ने अपनी शतकीय पारियों की मदद से अपनी स्कूल टीम को चैंपियन बनाकर सभी को अपना मुरीद बना लिया था। इसी साल prithvi shaw को एक बार फिर इंग्लैंड जाने का मौका मिला। अब तक Prithvi Shaw Mumbai under sixteen team को भी लीड करने लगे थे और हर स्तर पर उनका प्रदर्शन शानदार जा रहा था। लेकिन अभी भी कुछ ऐसा होना बाकी था जिसकी उम्मीद किसी ने नहीं की थी। सोलह नवंबर साल दो हज़ार तेरह के दिन sachin tendulkar आखिरी बार मैदान पर उतरे थे और इसके चार दिन बाद prithvi shaw ने स्कूल cricket में सैन फ्रांसिस्को की स्कूल टीम के खिलाफ खेलते हुए तीन सौ तीस गेंदों में पाँच सौ छियालीस रन बना दिए थे, जो उस समय किसी भी भारतीय बल्लेबाज द्वारा किसी भी तरह के टूर्नामेंट में बनाया गया सबसे बड़ा स्कोर था। यहाँ से prithvi shaw की तुलना sachin tendulkar से होने लगी थी, क्योंकि सचिन भी क्योंकि सचिन भी स्कूल cricket के जरिए ही सबकी नजरों में आए थे। prithvi shaw को अब पूरी दुनिया जानने लगी थी और जिन sachin tendulkar से उनकी तुलना की जा रही थी वो खुद भी उस समय तक prithvi shaw की बैटिंग तकनीकी के फैन हो गए थे। sachin tendulkar कई बार prithvi shaw की बैटिंग देखने जगह जगह जाया करते थे और एक बार इसी तरह सचिन की पृथ्वी से मैदान के बाहर मुलाकात हुई और सचिन ने उन्हें एक बल्ला भेंट किया। साल दो हज़ार सोलह में prithvi shaw को भारत की अंडर नाइनटीन टीम में शामिल कर लिया गया, जहां उनकी मुलाकात राहुल द्रविड़ से हुई और राहुल द्रविड़ की कोचिंग में prithvi shaw ने अपने प्रदर्शन के स्तर में अप्रतिम उछाल प्राप्त किया, जिसे देखते हुए छोटे से लड़के को डोमेस्टिक cricket में लाने की बातें भी होने लगी। साल दो हज़ार सोलह के आखिरी दिनों में जब मुंबई की रणजी ट्रॉफी टीम एक ओपनर की कमी से जूझ रही थी, तब मुंबई टीम के कोच ने राहुल द्रविड़ को prithvi shaw के बारे में पूछा और उनके कहने पर prithvi shaw को एक जनवरी दो हज़ार सत्रह के दिन मुंबई की तरफ से अपना डोमेस्टिक cricket डेब्यू करने का मौका मिल गया और उस मैच की दूसरी पारी में prithvi shaw ने शानदार शतकीय पारी खेलकर अपना प्रदर्शन जारी रखा। आगे साल दो हज़ार सत्रह में ही prithvi shaw को दलीप ट्रॉफी में भी अपना पदार्पण करने का मौका मिल गया और यहाँ भी prithvi shaw ने शतक लगाकर वर्षों पुराने सचिन के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली। prithvi shaw का कद अब भारतीय cricket में अविश्वसनीय ऊंचाइयां हासिल कर चुका था और अब बारी अंतर्राष्ट्रीय cricket टीमों के खिलाफ धाक जमाने की थी और यही मौका prithvi shaw को साल दो हज़ार अठारह उन्नीस के अंडर नाइनटीन विश्व कप में मिलने वाला था, जिसके लिए शॉ बिल्कुल तैयार थे। अंडर नाइनटीन विश्व कप में शॉ ने शानदार तरीके से अपनी टीम को लीड किया, जिसके चलते भारतीय टीम शॉ की कप्तानी में ऑस्ट्रेलिया को हराकर एक बार फिर विश्व चैंपियन बनी। prithvi shaw ने इस विश्व कप के दौरान छह मैचों में दो सौ इकसठ रन बनाए थे, जिसमें दो अर्धशतकीय पारियां भी शामिल थी। साल दो हज़ार अठारह में prithvi shaw को ipl में भी अपना पदार्पण करने का मौका मिला, जब दिल्ली डेयरडेविल्स की टीम ने उन्हें एक करोड़ बीस लाख की बड़ी रकम देकर अपनी तरफ शामिल कर लिया था। तेईस अप्रैल दो हज़ार अठारह के दिन जब prithvi shaw पंजाब के खिलाफ मैदान पर उतरे, तब उनकी उम्र महज अठारह वर्ष और एक सौ पैंसठ दिन थी और इस तरह यह खिलाड़ी ipl इतिहास में किसी टीम की तरफ से ओपनिंग करते हुए सबसे युवा खिलाड़ी बन गए। सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार अठारह के दिन prithvi shaw ने कोलकाता की तरफ से अपना पहला अर्धशतक पूरा किया और इस तरह विश्व की सबसे मुश्किल लीग में भी prithvi shaw का शानदार सफर शुरू हो गया था। prithvi shaw का बल्ला हर जगह आग उगल रहा था। अगस्त दो हज़ार अठारह में prithvi shaw ने भारत के अंतर्राष्ट्रीय सेलेक्टर्स को भी सोचने पर मजबूर कर दिया था। prithvi shaw को इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज के आखिरी दो टेस्ट के लिए सिलेक्ट किया गया, लेकिन उन्हें खेलने का मौका नहीं मिल पाया। अगले महीने prithvi shaw को वेस्टइंडीज के खिलाफ होने वाले टेस्ट सीरीज के लिए टीम में शामिल किया गया और चार अक्टूबर साल दो हज़ार अठारह वह दिन रहा जब छोटे कद का यह बड़ा खिलाड़ी मैदान पर उतरा। शॉ के बल्ले ने यहाँ भी किसी से घबराने की बजाय अपना जादू जारी रखा और prithvi shaw भारत के लिए टेस्ट डेब्यू पर शतक लगाने वाले सबसे युवा भारतीय बल्लेबाज बन गए। prithvi shaw की उस एक सौ चौंतीस रनों की पारी में लगा हर शॉट विश्व cricket के बड़े से बड़े खिलाड़ी को भी कुछ न कुछ सिखाने के लिए काफी था। prithvi shaw अपने करियर में लगातार आगे बढ़ते जा रहे थे, लेकिन आगे का सफर उनके लिए आसान नहीं होने वाला था। जुलाई दो हज़ार उन्नीस में बी सी सी आई ने prithvi shaw को डोपिंग टेस्ट में दोषी पाया और उन्हें आठ महीने cricket के मैदान से बाहर रहने के लिए मजबूर होना पड़ा। prithvi shaw के लिए यह आठ महीने का समय और फिर कोरोना उनके करियर और उनकी जिंदगी का सबसे बुरा दौर था, जहां से बाहर निकलना आसान नहीं था। लेकिन prithvi shaw ने हिम्मत बनाए रखी और साल दो हज़ार इक्कीस में हुई विजय हजारे ट्रॉफी में शानदार कमबैक किया। prithvi shaw ने इस टूर्नामेंट में शानदार आठ सौ सत्ताईस रन बनाए, जो एक सौ पैंसठ के एवरेज से निकले थे। इन आठ सौ सत्ताईस रनों में एक दोहरा शतक भी शामिल था, जो पांडुचेरी की टीम के खिलाफ निकला था और दो सौ सत्ताईस रनों के चलते prithvi shaw विजय हजारे ट्रॉफी के किसी मैच की एक पारी में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज भी बन गए थे। शॉ का बल्ला डोमेस्टिक cricket में आग उगल रहा था, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय cricket में पृथ्वी अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रहे थे। न्यूजीलैंड के खिलाफ साल दो हज़ार बीस में वनडे डेब्यू करने के बाद से लेकर ऑस्ट्रेलियाई दौरे तक और उसके बाद भी किसी भी मैच में prithvi shaw उस तरह के खिलाड़ी नजर नहीं आए जैसे कि उनसे उम्मीद की जा रही थी। prithvi shaw को दो हज़ार बीस ऑस्ट्रेलियाई दौरे के बीच में भारत की टेस्ट टीम से बाहर होना पड़ा और उसके बाद पृथ्वी को इंग्लैंड दौरे के लिए भी कंसीडर नहीं किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय cricket का गुस्सा prithvi shaw के डोमेस्टिक प्रदर्शन और ipl में खेली गई पारियों में साफ नजर आ रहा था। साल दो हज़ार इक्कीस में कोलकाता के खिलाफ एक ipl मैच के दौरान prithvi shaw रहाणे के बाद ipl इतिहास के दूसरे ऐसे बल्लेबाज बन गए जिन्होंने एक ओवर में छह बाउंड्रीज लगाने का कारनामा किया था। prithvi shaw इस साल भी ipl में दिल्ली की तरफ से खेलते हुए शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं और भारतीय टीम में वापसी करने की कोशिश कर रहे हैं। हाल ही में पंजाब के खिलाफ खेलते हुए वार्नर के साथ शानदार साझेदारी करते हुए शॉ ने अपनी टीम को एक अच्छा स्कोर कम से कम गेंदों में चेज करवाने में अहम भूमिका निभाई थी कि prithvi shaw के बल्ले से आगे भी ipl में हमें शानदार पारियां देखने को मिलती रहे और जल्द ही यह खिलाड़ी भारत की तरफ से खेलता हुआ नजर आए। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।